फिर से स्वागत है मेरे चैनल ROBUST BAZAAR पे आपका। आज एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ चुकी है। adani enterprises में काफ़ी बड़ी एक गिरावट देखने मिली साढ़े अट्ठाईस परसेंट की। हालांकि बीस परसेंट का एक सर्किट होता है एन एस ई के हिसाब से, जिसमें कोई भी स्टॉक बीस परसेंट से नीचे नहीं गिर सकता, लेकिन adani enterprises में लगातार hindenburg research कंपनी द्वारा एक मतलब इनके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं कि काफ़ी गड़बड़ी पाई जा रही है adani group में और adani enterprises के शेयर में या adani enterprises से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स हैं उनमें काफ़ी गड़बड़ी है, जिसकी वजह से adani enterprises में लगातार गिरावट देखी गई और आज सबसे बड़ी गिरावट देखी गई साढ़े अट्ठाईस परसेंट की। और आपको ये भी न्यूज़ बता दूं कि F P O को adani group ने विड्रॉ कर लिया है। तो यहाँ पे फ़िलहाल आपने अगर adani enterprises के F P O में अगर पैसा लगाया था तो वो आपको वापस कर दिया जाएगा, adani आपको पैसा वापस करेगा। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं clearly, Adani calls off F P O says will return money to investors. The company said it is working with its book running lead manager to refund the proceed received by its escrow and to release the amount blocked into investors account for subscription to this issue. अगर आपने F P O में अप्लाई किया था जो चार का लॉट साइज था, तो आपको वो पैसा रिटर्न आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े अट्ठाईस परसेंट की आज गिरावट देखने मिली, आठ साढ़े आठ सौ पॉइंट गिरा है स्टॉक, ऑलमोस्ट उनतीस सौ के लेवल से ये स्टॉक आपको आज इक्कीस सौ पैंतीस रुपये के आसपास ये बंद हुआ है। इसने आज अपना उन्नीस सौ चालीस का लो बनाया है, तो काफ़ी बड़ी गिरावट देखने मिली इस स्टॉक में। अब यहाँ पे आप बिल्कुल क्लियरली पढ़ सकते हैं, आज की जो मीटिंग हुई है इसमें क्लियरली बता दिया गया है कि Adani Enterprises said on February first that it has decided to cancel it follow on public offering F P O will return money to its investor amid ongoing controversy after American short seller Hindenburg Research accused the company of using tax haven and flagged debt concern in a report. काफ़ी बड़े बड़े आरोप लगाए हैं इस कंपनी के ऊपर और टेक स्टॉक्स में मैनिपुलेशन के भी आरोप लगे हैं और उनकी बुक्स में काफ़ी गड़बड़ी है, ऐसा आरोप लगाया गया है। ये तो चीज़ देखने वाली बात है कि आगे क्या क्या चीज़ निकल के आती है। फिलहाल आप यहाँ पे भी आगे भी पढ़ सकते हैं। The board of director of the company at its meeting held on today February first पे एक फरवरी आज के दिन इनकी कोई मीटिंग हुई है two thousand twenty three has decided in the interest of subscriber not to proceed with the further F P O of equity shares aggregating up to twenty thousand crore of face value of one on partially paid up basis which was fully subscribed. ये फुली सब्सक्राइब्ड हो चुका था F P O, लेकिन इसके बाद कंपनी की तरफ से एक बयान जारी करके इस इस कंट्रोवर्सी को यहीं ख़त्म कर दिया गया और F P O को विड्रॉ कर लिया गया। तो यहाँ पे अगर आपने पैसा लगाया तो आपका पैसा adani वापस करेगा। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी, तो उसको आपको नज़र में रखना है। हो सकता है adani enterprises में आगे क्या मूवमेंट देखने मिलती है, डिपेंड करता है इनके चार्ट्स पे। तो ये हम देखेंगे आगे की संभावनाएं इसमें क्या बनती हैं। फ़िलहाल तब तक के लिए धन्यवाद।